हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। मैं आपका अपना दोस्त और होस्ट अमित शुक्ला आप सभी का दोस्तों दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार वन Day Exam Study में। मेरे प्यारे साथियों, जैसा कि हम लोगों ने प्रॉमिस किया था कि आपको केवीएस के लिए कंप्लीट दोस्तों फ्री में बैच मिलने वाला है, तो जैसा कि आपने देखा होगा कि मैम ने जो है शाम को चार बजे आपकी ईवीएस की थ्योरी की क्लास स्टार्ट की और यह शाम पांच बजे मैं आपके लिए एक रिकॉर्डेड क्लास लेके आऊंगा प्रतिदिन जो है केवीएस के मैथ्स के लिए। फिर दूसरों अगला दोस्तों अगर हम आगे बात करें तो छह बजे से जो है आपकी मैम ने हिंदी की थ्योरी स्टार्ट की। दोपहर दो बजे से केवीएस के लिए हिंदी का एक प्रैक्टिस सेशन चलता है। शाम सात बजे से जो है सर एक केवीएस के लिए जो है पेडागॉजी कराते हैं, थ्योरी करा रहे हैं, ठीक है। तो आपके लगभग में धीरे धीरे सारी चीजें कंप्लीट हो रही है और सारा का सारा दोस्तों फ्री है। आगे मर्जी आपकी है कि अगर आपको फ्री नहीं पसंद आता तो आप प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि कमेंट में लिखिएगा कि अगर आपको फ्री नहीं पसंद है तो फिर उसको पेड का विचार किया जाएगा। फिलहाल तो अभी पूर्णतया जो है मूड है फ्री का। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग केवीएस के सिलेबस के बारे में समझते हैं क्या है। सबसे पहले आप जब देखोगे अपने केवीएस के सिलेबस में तो सबसे पहले पाओगे दोस्तों ज्यामिति लिखा हुआ है। जब हमने कल सेट पेपर इसका सॉल्व किया था, उसके कुछ क्वेश्चन किए थे दो हज़ार अठारह वाले पेपर के, तो उसमें ज्यामिति के बड़ा तगड़े तगड़े क्वेश्चन मिले थे। बोले पैटर्न चेंज, नाम दोस्तों काम वही है, नाम अकेले थोड़ा सा बदलने की उन्होंने कोशिश की है। ज्यामिति में आकार और स्थानीय समझ। दोस्तों आकार और स्थानीय समझ है क्या? आकार इन्होंने पहले भी इसी तरीके से दिया था, लैंग्वेज थोड़ी बदली हुई थी। आकार यानी कि शेप्स आपको समझने हैं कि वृत्त क्या है, आयत क्या है, वर्ग क्या है, चतुर्भुज में क्या क्या चीजें हैं, वृत्त किस किस तरीके से हम जो है मूव करते हैं, एंगल, लाइन, तो ये सारी की सारी चीजें जितनी भी हैं वो सारी की सारी चीजें किस तरीके से मूव होती हैं, ठीक है। हमारे चारों ओर ठोस पदार्थ, इसी में दोस्तों सब कुछ आ जाता है। चारों ओर ठोस पदार्थों से मतलब क्या है, यह एक जो है घनावाकार बोर्ड लगा है, ये भी हमारे चारों ओर ठोस पदार्थ है। आप जिस फर्श पे खड़े हो वो भी दोस्तों एक ठोस पदार्थ है, ठीक है। आपके घर में अलमारी रखी हुई है, आपके घर में टंकी रखी हुई है, बहुत सारी अलग अलग आकार की चीजें। तो आप समझ रहे हो ना कि ठोस पदार्थ में उनकी जो समझ है वो किस तरीके से आपको करनी है, ठीक है ना। और भी बहुत सारी चीजें हैं। अगर आप बात करो आगे, दूसरा टॉपिक दिया है संख्याएं। संख्याओं में दोस्तों क्या क्या है, गिनती की भावना विकसित करना। गिनती की भावना में बहुत सारी चीजें आ जाती। मैंने आपको जो है गिनती की भावना सीटेट में जो है मैंने आपको ये चीज पढ़ाई हुई थी, फिर से अभी बात करेंगे। अगला है जोड़ और घटाव का संचालन करना, किस तरीके से जोड़ना और घटाना है। अब उस जोड़ घटाव में ये नहीं आपसे पूछा जाएगा कि सत्तासी में पैंतीस जोड़ के बताओ, उनका पूछने का तरीका अलग होगा, क्वेश्चन जोड़ घटाव का ही होगा, क्वेश्चन का लेवल बहुत अच्छा होने वाला है, गुणा करना है, विभाजन है। अब देखने में तो छोटा सा टॉपिक लग रहा है, मगर दोस्तों विभाजिता का नियम अगर आप तीन से चार दिन जब तक पूरी क्लास नहीं होगी एक एक घंटे की, तब तक दोस्तों ये चीज खत्म नहीं होने वाली। इतना आसान है नहीं, विभाजिता में बहुत सारी चीजें आती हैं। मानसिक अंकगणित, मानसिक मेंटल एबिलिटी जो होती है, मानसिक अंकगणित, उसमें दोस्तों बहुत सारी चीजें आ जाती हैं। आपका चाहे वो प्रतिशत हो, चाहे वो लाभ हानि हो, चाहे वो जो है साधारण ब्याज हो, चाहे वो चक्र ब्याज हो, चाहे वो टाइम एंड वर्क हो, चाहे वो औसत के प्रश्न हो, चाहे वो अनुपात समानुपात के प्रश्न हो, जैसा कि कल आपने देखा था, अनुपात समानुपात भी था, लाभ हानि भी था, प्रतिशत का भी क्वेश्चन था, ठीक है ना। 2018 वाला पेपर देखिए। आंशिक संख्या, आंशिक दोस्तों दशमलव संख्या है, भिन्न है, इसी में सारी इसी में सारी चीजें आ जाएंगी। आंशिक संख्या में भिन्न है, दशमलव भिन्न है, ठीक है ना, और बहुत सारी, और भिन्नों में कई सारी चीजें हैं, भिन्नों में कई सारी वैरायटियां हैं, ठीक है ना। पैसा, पैसे का कन्वर्जन रुपए में, पैसे में, तो उसका भी कई कई सारे तरीके से पूछता है। तीन हजार सात सौ बयालीस पैसे और पंद्रह रुपए जोड़ने पे कुल कितना बनेगा रुपया, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन भी बेसिक में पूछा थे। माप, माप में हर तरीके की चीजें आ जाएंगी, ठीक है। लंबाई, लंबाई में जो है लंबाई यानी कि जो हमें यूनिट मीटर, सेंटीमीटर, डेसीमीटर में नापना होता है। वजन, इसका कन्वर्जन आ जाएगा। क्षमता यानी कि धारिता, आयतन, आयतन अब आप समझ लो, आयतन में बेलन है, शंकु है, घन है, घनाभ है, ठीक है ना, गोला है, अर्धगोला है, सारी चीजें आ जाएगी। तो मुझे ये समझ में नहीं आता कि बदला क्या है। है तो यार है सब, है तो सब कुछ वही ना जो आप पहले पढ़ते थे, अलग अलग चैप्टर के नाम दिए, घुमा के इस तरीके से, कान ऐसे नहीं तो ऐसे घुमा के ऐसे पकड़ा पकड़ा वही कान, ठीक है ना। समय, ठीक है, समय, समय में दोस्तों जो है हमारा जो टाइम से रिलेटेड, घड़ी से रिलेटेड बहुत सारी चीजें आने वाली हैं। डाटा हैंडलिंग, जिसमें पाई चार्ट आता है, डाटा इंटरप्रिटेशन आता है, आपको पैट में आपने जो लोग तैयारी किए होंगे वो देखे होंगे, नहीं तो यूपी टेट में भी कई बार पूछा गया है, ठीक है ना। चलिए, डाटा हैंडलिंग में, पैटर्न में, तो यही सारी सारी चीजें हैं। तो हम लोग इस सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ने वाले हैं। तो इसी सिलेबस में दोस्तों हम लोग शुरुआत करने वाले हैं। इसमें क्षेत्रफल शायद मैं लिखना भूल गया हूं, ठीक है। यहाँ पे क्षेत्रफल से और रिलेटेड चीजें हैं, यहाँ पे क्षेत्रफल भी हो, ठीक है ना। चलिए, तो हम लोग इसी में शुरुआत करते हैं और आज अपने बेसिक टॉपिक से शुरुआत करते हैं, जिसका दोस्तों नाम है विभाजन। क्लियर है? तो आज हम ये देखने वाले हैं कि विभाजन में क्या-क्या चीजें हैं। आपको लगता है छोटा सा टॉपिक है, देखिए इसमें क्या-क्या चीजें हैं। अगर आप विभाजन की बात करें तो विभाज्य में दोस्तों किस-किस तरीके से क्वेश्चन आने वाले हैं।
विभाजिता की शर्त पर प्रश्न आने वाले हैं, ठीक है, भाग के लंबे विधि पर प्रश्न आने वाले हैं। लंबे विधि का मतलब आपने ऐसे देखा होगा, ठीक है ना। सूत्र पर आधारित, सूत्र पर आधारित जैसे आपसे लिखा जाता है दोस्तों, भाज्य अगर निकालना है तो कैसे करते हो, ठीक है, भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल, उससे रिलेटेड क्वेश्चन आने वाले हैं। जब प्रश्न में दो बार भाग देने की शर्त हो, यानी कि आंशिक गुणनखंड की बात करने वाला है, योग अंतर पर प्रश्न बात करने वाला है, घातांक पर भाग देने की बात करने वाला है, जिनमें शेषफल निकले उनकी बात करने वाला है, और भाग के गुणनखंड विधि की बात करने वाला है। क्लियर है? तो विभाजिता में उसने बहुत सारी ये चीजें दे रखी हैं और ये सारे के सारे टॉपिक से हमसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये एक छोटा टॉपिक नहीं है, ये अपने आप में एक बहुत विस्तार, बहुत बृहद चीज लिए हुए है। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं, इस टॉपिक पर पढ़ने वाले हैं विभाज्यता की शर्त पर प्रश्न। तो शर्तों पे प्रश्न कैसे आते हैं उससे पहले हम इसकी थोड़ी थ्योरी जानेंगे, यानी कि नियम के बारे में बात करेंगे। कह रहा है एक किसी भी संख्या के से विभाज्य नहीं होती है सिवाय एक के, यानी कि जो एक है, वन है, गिनती एक है, इक्कन एक है, वह जो है किसी भी संख्या से विभाजित नहीं होती है सिवाय एक के। लेकिन एक शब्द ऐसा आता है, वो कहता है भैया ये बताओ यूनिवर्सल फैक्टर, ठीक है, सार्वभौमिक गुणनखंड या सार्वभौमिक गुणक संख्या कौन सी होती है? तो दोस्तों आंसर क्या दोगे, एक जो है वह सार्वभौमिक गुणक यानी कि यूनिवर्सल फैक्टर होता है। क्लियर है? तो ये सारी की सारी चीजें आप लोग नोट करते चलेंगे और इसके बाद हम इन पे थोड़ा सा क्वेश्चन भी कराएंगे, ठीक है, सारी चीजें समझाएंगे। आगे बात करते हैं दो के नियम की। अगर आपको कहीं जैसे पता करना है कि दो के नियम की शर्त क्या है, तो क्या है, जो भी संख्या दी हो उसका अंतिम अंक कह लो, उसका अंतिम अंक कह लो, या मित्रों आप उसका इकाई का अंक कह लो, क्या कह लो, अंतिम अंक कह लो या इकाई का अंक कह लो, वह क्या होना चाहिए, दो हो या कोई सम संख्या हो, ठीक है, दो हो या कोई सम संख्या हो, ठीक है, या जीरो हो और जीरो के आगे कोई ना कोई अंक होना चाहिए। यहां पे ऐसे होना चाहिए अंक और जीरो, या इकाई में और इसके आगे कोई ना कोई अंक होना चाहिए, अकेला जीरो नहीं होना चाहिए, बस ये बात समझ लो, ठीक है। तो वह संख्या क्या हो जाएगी, दो से विभाजित हो जाएगी। एग्जाम्पल के लिए जैसे यहाँ पे अगर मैं देखूं तो यहाँ पे क्या दिया हुआ, ये भी दो से विभाजित होगा, ये भी दो से विभाजित होगा। इस पूरे संख्या से अब हमें कोई मतलब नहीं रह जाएगा। अगर इकाई का अंक दो या दो से विभाजित होने वाली संख्या है तो यह पूरी संख्या भी दोस्तों दो से विभाजित हो जाएगी। इतनी बात आप समझ गए होंगे। फिर आगे बात करते हैं तीन के नियम की। तीन का नियम क्या है, कह रहा है तीन का नियम सभी संख्या के सभी अंकों का योग तीन से विभाजित होना चाहिए। यानी कि यहां पे उसने कोई भी वैल्यू लिखी है, उसने लिखा है seven two five six four nine one three five. Clear है? पूछ रहा है क्या इतना बड़ा एक नंबर दे रखा है, क्या तीन से विभाजित हो जाएगा? तो यहाँ पे क्या कह रहा है, कह रहा है दोस्तों संख्या के सभी अंक, ये जितने भी अंक दिए हैं अगर इनका योग, अगर हम इनको आपस में जोड़ ले, जो भी आए, अगर वह तीन से विभाजित है, ध्यान से सुनना, अगर वह चीज तीन से विभाजित है तो संख्या भी तीन से विभाजित हो जाएगी। जैसे देखिए सात दो नौ, नौ पांच चौदह, चौदह छह बीस, बीस चार चौबीस, चौबीस और नौ तैतीस, एक चौंतीस, चौंतीस और तीन सैंतीस, सैंतीस और पांच बयालीस। अब देखो क्या बयालीस में तीन से भाग जाता है? तो यहाँ पे दो अंकों की संख्या है, फिर इसको आप जोड़ लो, चार और दो क्या छह। अगर दोस्तों छह में अगर तीन से भाग जाएगा तो बयालीस में भी जाएगा, और अगर बयालीस में जाएगा तो इस पूरे में जाएगा। बोलो यस या नो, बोलो यस या नो, बात समझ में आई? एक बार और देखते हैं। अगर जैसे उसने ये कहा, उसने ये कहा कि ये बताओ कोई संख्या है four two seven four two three seven five eight eight five और एट फाइव टू, उसने कहा यह बताओ क्या यह संख्या तीन से विभाजित है? अंकों का योग तीन से विभाजित होना चाहिए। अब जरूरी नहीं कि हम पूरा जोड़ें, आप कैसे कर सकते हो, आप उतने उतने अंक जोड़ लो जितना जितना तीन से विभाजित हो। जैसे चार और दो छह मिलकर यह तीन से विभाजित हो जाए तो अब इसको इसको हटा देते हैं। अब हमें इतनी चीज से कोई मतलब नहीं, इतनी संख्या विभाजित है। अगर मैं इसकी बात करूं कि आ, ये तीन, तो ये तो तीन से तीन विभाजित ही होगा। अगर मैं इसको कहूं सात और दो नौ, तो हाँ तीन से विभाजित है। चलिए ठीक है, यहां पे देखो पांच पांच दस आठ अठारह, यह मिलकर अठारह बना और अठारह भी तीन से विभाजित है, यानी कि यह संख्या भी तीन से विभाजित है। आगे दोस्तों देखते हैं, कह रहा है चार के नियम, जब कोई भी नंबर हो उसमें जो इकाई दाही मिलकर बने, इकाई और दाही से मिलकर बनी संख्या जो है वह चार से विभाजित होनी चाहिए, फिर उसके आगे कुछ भी लिखा हो। इकाई और दाही से मिलकर बनी संख्या, यहां देखो इकाई और दाही से मिलकर कितना बना है, 46 है। अगर यह चार से विभाजित है तो यह पूरा नंबर भी चार से विभाजित होगा। चलिए देखते हैं, चार से भाग दिया, चार एकम चार, चार एकम चार, शेष बच गया दो। जब शेष दो बच गया, जब शेष दो बच गया तो यह संख्या चार से विभाजित नहीं होगी। यहां पे बात करते हैं, यहां पे देखिए अंतिम दो अंक क्या है, छह और चार।
हमने यहाँ चार से भाग दिया, चार एक कम चार, दो बच गया, चौबीस हो गया, चार छंग चौबीस कितना आ गया, सोलह आ गया। संख्या चार से ये इकाई और दहाई मिलकर जो बना रहे थे, कितना बना रहे थे, चौसठ। यह अगर चार से विभाजित है तो दोस्तों यह भी चार से विभाजित होगा। अगर मैं यहाँ की बात करूं, यहाँ पे एट और फोर लिखा है, अगर यह दोस्तों चार से विभाजित है, चार दूनी आठ, चार एकम चार, तो यह भी चार से विभाजित होगा। तो चार के नियम भी उम्मीद है आप समझ गए होंगे। आइए दोस्तों आगे बात करते हैं पांच के नियम। दुनिया का कोई भी नंबर लिखा हो, दुनिया का कोई number eight seven two four six, बस अकेले ये कटेगा नहीं कटेगा नहीं कटेगा, जब तक नहीं कटेगा जब तक या तो यहां जीरो हो या या तो यहां पे कुछ भी लिखा हो eight two five six nine three, या तो यहां पे फाइव हो। हमें पूरे नंबर से नहीं मतलब है, हमें दोस्तों मतलब किससे, या तो यहां जीरो हो या तो यहां पांच हो। अगर ऐसा है, अगर ऐसा है तो यह संख्या भी पांच से डिविजिबल है और यह संख्या भी पांच से डिविजिबल है, यानी कि अंतिम अंक या तो जीरो या पांच होनी चाहिए। मैं क्या कह रहा हूं फिर से समझ लो, अंतिम अंक या तो जीरो या पांच होनी चाहिए और अगर ऐसा है तो संख्या जो है पांच से डिविजिबल है। आगे बात करते हैं, कह रहा है छह के नियम। छह के नियम दोस्तों विशेष कुछ होते नहीं, क्योंकि छह के पास अपना कोई व्यक्तिगत नियम नहीं है। क्या कह रहा है, संख्या में दो तथा तीन के नियम लागू होने चाहिए। ऐसा रीजन क्यों उसने दिया, जो छह है ना, जो छह है ना, छह के अगर मैं फैक्टर करूं तो क्या आता, दो और तीन। तो अगर अगर किसी संख्या में दो का भी नियम लागू होता और तीन का भी नियम लागू होता तो वह संख्या छह से विभाजित होगी। दो का नियम अभी मैंने बताया, तीन का नियम भी बताया। अब जैसे जब छह के पास अपना कोई नियम नहीं तो हमने उसके क्या किए, दो को प्राइम फैक्टर सह अभाज्य गुणनखंड कर लिए, वह नियम बन गया छह का। तो अगर इसी तरीके तुमसे कोई कह दे कि भैया ये बताओ बारह के नियम, तब तुम क्या कह दोगे, सर जी इसके भी नियम नहीं पता, तो हम क्या कह देंगे, चार और तीन के नियम लागू होंगे। कोई तुमसे कह दे चौबीस के नियम, इसके भी नहीं नियम पता, आठ और जो है तीन के नियम लागू होंगे। कोई तुमसे कह दे बहत्तर के नियम, इसके भी नियम नहीं पता, आठ और नौ के नियम लागू होंगे। क्लियर है? बोलो बात समझ में आ रही है नहीं आ रही? कोई तुमसे कह दे छप्पन के नियम, इसके भी नियम नहीं पता, आठ सते छप्पन का नियम लागू होगा। तो जिन जिन चीजों के नियम पता हैं हम उन्हीं फैक्टर्स में उनको क्या कर लेते हैं, उन्हीं के गुणनखंडों में उनको हम तोड़ लेंगे और हम ये जान जाएंगे कि यह उसी चीज का नियम है। आगे बात करते हैं, सात के नियम। अब सात में कुछ स्टेप होते हैं। देखिए यहाँ पे अगर हम स्टेप वन की बात करें सात के नियम में, किसी भी एक अंकीय संख्या के छह बार या उसके गुणज के रूप में पुनरावृत्ति से बनी संख्या, पुनरावृत्ति से बनी संख्या से पूर्णतया, सॉरी, संख्या सात से पूर्णतया विभाजित होगी। किससे दोस्तों? सात से पूर्णतया विभाजित होगी। मतलब समझो, हमने कोई अंक एक ले लिया, मैंने तीन ले लिया। अगर मैं इस तीन को, इस तीन को छह बार लिख दूं, देखो एक दो तीन चार पांच छह, कुल कितने बार ये लिखा गया है? यह छह बार लिखा गया है। तो कोई भी एक अंक है उसको बार बार उसकी क्या करो, पुनरावृत्ति करो। कितने बार करो? छह बार करो। यह हंड्रेड परसेंट श्योर है कि यह सात से विभाजित होगी। जरूरी नहीं कि यही हो, जीरो छोड़ के कुछ भी हो। मैंने कहा, मैंने कहा यहाँ पे कि एक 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 एक, क्लियर है? यह किससे विभाजित होगा? यह सात से विभाजित होगा। मैंने कहा चार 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 चार, यह किससे विभाजित होगा? यह सात से विभाजित होगा। तो अगर एक अंक वाली कोई संख्या है तो अगर हम उसकी छह बार पुनरावृत्ति कर कर लिखते हैं तो वह श्योर है कि सात से विभाजित होगी। बट इसके साथ साथ एक इसमें नोट भी इंपॉर्टेंट लगा हुआ है, ध्यान से सुनना। जो ऐसी संख्याएं होंगी जिनकी कोई एक अंक वाली संख्या जो छह बार जिसकी पुनरावृत्ति हो रही होगी वह तो तीन से भी डिविजिबल होगी, याद रखना दोस्तों। वह ग्यारह से भी डिविजिबल होगी, ये भी याद रखना। तेरह से भी डिविजिबल होगी, सैंतीस से भी डिविजिबल होगी और एक हजार एक से भी डिविजिबल होगी। तो सात के नियम के साथ साथ आपने तीन, ग्यारह, तेरह, सैंतीस और एक हजार एक के नियम भी सीख लिए। तो अगर किसी एक अंक की संख्या का छह बार या उसके गुणज में, छह का मतलब छह का गुणज क्या होगा, बारह बार लिखा हो, अठारह बार लिखा हो, चौबीस बार लिखा हो, ठीक है ना। अकेले अब ये नहीं कि आठ बार लिखा हो तो नहीं चलेगा, छह बार या बारह बार या अठारह बार वही अंक बार बार लिखा गया हो तो जो है उस सात से डिविजिबल होगी। आगे देखो, किसी भी दो अंक की संख्या की तीन बार देखना या उसके गुणज में पुनरावृत्ति की गई हो। अब देखो दो अंक की संख्या ले लो, मैंने ले लिया चार और पांच। अब इसको क्या करना है, तीन बार लिखना है, चार और पांच, चार और पांच। आप देखो कितने बार लिख गया, एक बार, दो बार, तीन बार। यह संख्या यह संख्या देखो पढ़ो इसको, इकाई दाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, चार लाख चौवन हजार पांच सौ पैंतालीस किससे डिविजिबल होगा? यह सात से डिविजिबल होगा। किससे दोस्तों डिविजिबल होने वाला है? यह यह सात से डिविजिबल होने वाला है। अगर मैं इसकी बात करूं, जैसे मैं कह दूं यहां पे कोई भी संख्या है, ये मैंने लिखा तीन आठ तीन आठ तीन आठ, यह दो अंक वही तीन आठ बार बार रिपीट हो रहा है, घुमा घुमा के तीन आठ बार बार रिपीट हो रहा है। और कितने बार रिपीट हो रहा है दोस्तों? तीन बार रिपीट हो रहा है, यानी कि यह संख्या किससे डिविजिबल होगी? यह संख्या भी सात से डिविजिबल होगी। इतनी बात तो क्लियर हो गई। इसमें नोट क्या होता है, यहां पे थोड़ा सा ध्यान रखना, ऐसी जो संख्याएं हैं वह तीन से तेरह से और सैंतीस से भी पूर्णतया डिवाइड होंगी। कौन वाली? जो दो अंक की हो और तीन बार रिपीट की गई हो, दो वही दो अंक बार बार यानी कि तीन बार रिपीट किए गए हों तो दोस्तों तीन से तेरह से और सैंतीस से भी विभाजित होंगी। अगला तीसरा पॉइंट है ये सात के नियम का। दोस्तों किसी तीन अंक की संख्या, अभी तक एक अंक था छह बार रिपीट किया, दो अंक को तीन बार, अंक बनाए छह। अब क्या है, तीन अंक की संख्या तो कितने बार हो जाएगी? दो बार। क्यों? टोटल अंक छह बनाने, ध्यान रखना टोटल अंक छह बनाने हैं। तीन अंक की संख्या को दो बार या इसके गुणज के रूप में पुनरावृत्ति, ठीक है ना, से बनी संख्या सात से। जैसे कोई तीन अंक ले लिया, मैंने ले लिया दो पांच चार, मैंने क्या ले लिया दो पांच चार, और एक बार और लिख दो दो पांच चार। तो हमने क्या किया, तीन अंक की संख्या को दो बार रिपीट कर दिया, तो क्या यह सात से विभाजित होगी? आप चेक करके देख लो दोस्तों, यह सात से विभाजित होगी, यह संख्या सात से विभाजित होगी। कोई हमने ले लिया, हमने लिया वन टू, हमने लिया one two three one two three. दोस्तों यह क्या सात से विभाजित होगी? बिल्कुल होगी। नोट में देख लो, नोट में क्या है, सॉरी, ऐसी संख्याएं ग्यारह से भी विभाजित होंगी, तेरह से भी होंगी और एक हजार एक से भी होंगी। तो एक हजार एक में दो रूल मिल गए, या तो एक अंक वाली छह बार लिखी जाए या तो तीन अंक वाली दो बार लिखी जाए। कितने? दो बार लिखी जाए तो वह दोस्तों एक हजार एक से भी विभाजित होगी। क्या इतनी बात आप तक पहुंची? नोट कर रहे हो? नोट दोस्तों ध्यान से करना, कम समय में ज्यादा चीजें आपको देने आया हूं। आठ के नियम क्या होते हैं दोस्तों? आठ का नियम, आठ अंतिम तीन अंक, आठ का नियम। अब देखो हमने किसका नियम पढ़ लिया, सात का। अब बात करेंगे आठ का। नंबर कोई भी हो उसके इकाई दाही सैकड़े के अंक मिलकर, यहां जो लिखा भूल जाओ, मैं जो बोल रहा हूं उसको सुनो। नंबर कोई भी हो, इकाई दाही सैकड़ा का अंक मिलकर आठ से विभाजित होना चाहिए। यानी कि इकाई दाही सैकड़े को मिलाकर जो हम पढ़ेंगे, ठीक है ना, वो आठ से विभाजित होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल यहां पे मैंने यहां पे इकाई दाही सैकड़ा क्या देखा, थ्री सिक्स एट, यानी कि तीन सौ अड़सठ। अगर यह चीज अगर यह चीज आठ से विभाजित है तो संख्या भी आठ से विभाजित है।
आठ चको बत्तीस, चार बज के आठ छंग अड़तालीस, दोस्तों कितना आ गया? छियालीस। कितना आया उससे मतलब नहीं, बस विभाजित है उससे मतलब है। तो यह दोस्तों संख्या क्या है, उससे विभाजित है। इन तीन के बारे में आपको कमेंट बॉक्स में बाद में छापना है, ठीक है ना, कि ये विभाजित है या नहीं है। आगे देखते हैं, ये आठ के नियम हो गए। नौ का नियम क्या कहता है? अंक संख्या के सभी अंकों का योग नौ से विभाजित होना चाहिए। चाहे तो आप ऐसे कर लो, जैसे ये देखो क्या होगा, दो एक तीन, पांच तीन आठ, आठ चार बारह, बारह छह अठारह, दो बीस, पांच पच्चीस, दो सत्ताईस, योग कितना आ गया सत्ताईस। फिर इनको अगर हम इसमें नहीं नौ का भाग देना आता तो इसको जोड़ लो, सात दो नौ। अगर यह नौ से डिविजिबल है तो यह भी नौ से डिविजिबल है, अगर यह नौ से डिविजिबल है तो यह भी नौ से डिविजिबल है। तो अंकों का योग, जितने अंक लिखे संख्या के अंदर उन सभी का योग किससे, नौ से विभाजित होना चाहिए। अब जरूरी नहीं कि आप एक साथ जोड़ो, आप दोस्तों क्या कर सकते हो, आप इसमें नौ नौ का ग्रुप बना सकते हो। कैसे, आठ एक नौ, नौ तो स्वयं नौ से कटा, ठीक है ना, और क्या कर सकते हो छह तीन नौ। अब यहाँ पे बचा क्या, सात सात चार, सात सात चौदह चार अठारह, ए भी नौ से कट गया, ए भी नौ से कट गया, तो ये संख्या भी, ये संख्या भी नौ से कटेगी। इसका आपको कमेंट बॉक्स में बताना नौ से विभाजित होगी या नहीं होगी। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। ग्यारह के नियम, अच्छा नौ के विभाजिता के नियम, अच्छा यहाँ पे थोड़ा सा गलत लिख गया, ये ग्यारह के नियम क्लियर है। तो यहाँ पे दोस्तों ग्यारह के नियम क्या है, देखो, यदि दी गई संख्या में सम स्थानों का योग तथा सम स्थानों के अंकों का योग तथा विषम स्थानों के अंकों का योग, अंकों का योग लिखना है यहाँ पे, जीरो या ग्यारह से विभक्त कोई भी संख्या हो तो पूरी संख्या ग्यारह से पूर्णतया विभक्त होगी। तो हम इस रूल पे अभी आगे क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कराएंगे और आइए थोड़े क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो ये दोस्तों जो मैंने पढ़ाया वो सारा का सारा क्या था, ये सारा का सारा जो है यह हमारा क्या था, विभाजिता के नियम में, विभाजिता के नियम में जो विभाजिता की शर्त पर आधारित प्रश्न थे, यह आज का हमारा पहला टॉपिक था। इस टॉपिक के अंतर्गत इतनी चीज आती है और ये सारे के सारे टॉपिक हम बारी बारी पढ़ेंगे। अब जितना पढ़ा उसमें हमने क्या सीख लिया उसकी दोस्तों प्रैक्टिस कर लें पांच मिनट में और चीजों को हम खत्म करते हैं, ठीक है ना। हाँ, इसकी जरूरत, चीजें बहुत जरूरी है, इसकी प्रैक्टिस बहुत जरूरी है, फिर इकट्ठा नहीं होने देते, ठीक है। तो आइए पहला क्वेश्चन आपके सामने है, कह रहा है यदि संख्या, यदि संख्या 517 स्टार 324 दोस्तों किससे, तीन से विभाजित है, इसकी जगह पे कौन सा अंक लिखे। तो मैंने आपको क्या सिखाया, हमने आपसे ये कहा था कि जरूरी नहीं कि आप जोड़ दो, जरूरी नहीं है कि आप जोड़ दो, आप इतना इतना जोड़ लो जो जो तीन से कट जाए। चार दो छह, हाँ तीन से कटता है, तीन स्वयं तीन से कटता है, पांच एक छह तीन से कटता है। सात में कितना जोड़ो, सात में कितना जोड़ो जो तीन के पहाड़े में आए, तो तीन का ऐसा पहाड़ा पढ़ो जो सात से ज्यादा हो जाए। तीन दूनी छह कम है, तीन त्रिका नौ, यानी कि आपको जोड़ने पे कुल नौ चाहिए। तो कितना सात में जोड़ोगे, सात में कितना जोड़ोगे स्टार की जगह, तो दोस्तों आंसर क्या आ जाएगा, आप कितना जोड़ोगे, दो जोड़ोगे। अब बोलो मेरी बात आपको समझ में आई या नहीं आई? तीन के नियम, ऐसे हम सभी प्रश्नों पे बात करेंगे। यहां पे कह रहा है one five seven two three four, चलो आओ देखते हैं। तीन तो स्वयं कटेगा, चार और दो छह भी कटेगा, पांच एक भी कटेगा, सात और दो, सात और दो, क्लियर है। सात में कितना जोड़ोगे, दो जोड़ दोगे। आगे देखते हैं, यहां पे जैसे कह रहा है नौ से विभाजिता के नियम, नौ अंकों का योग नौ से विभाजित होना चाहिए। तो जरूरी नहीं कि आप पूरा जोड़ो, जितने में काम चल जाए। छह तीन नौ होता है, आठ एक नौ होता है। अब बचा दोस्तों क्या, सात और चार ग्यारह, ग्यारह में आप कितना जोड़ दो जो नौ के पहाड़े में आने वाली संख्या हो। दोस्तों सीधी सी बात है, ग्यारह, नौ का पहाड़ा पढ़ो, नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह। तो यहां अठारह लाने के लिए दोस्तों यहां आपको कितना लिखना होगा, यहां आपको सात लिखना होगा। कितना लिखना होगा, सात लिखना होगा, सात लिखना होगा। आगे आ जाइए, आगे थोड़ा और बात कर लेते हैं फिर से एक बार नौ का नियम। तो देखिए नौ का नियम क्या कहता है, अंकों का योग नौ से विभाजित होना चाहिए। सात और दो नौ का नियम हो गया, पांच और चार नौ के नियम से कट गया। अब दोस्तों बचा क्या, तीन में स्टार जोड़ना है और नौ बनाना है। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, आप यहाँ पर छह ही तो लिखोगे, आप यहाँ पर छह ही तो लिखोगे। आइए दोस्तों आगे देखिए, अब इसका जो है यह क्वेश्चन क्या कहता है, नौ के नियम, इसका आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। इसका भी दोस्तों यहां भी आप नोट कर लो, इसका भी आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है, ठीक है। अब ये सब वीडियो पुश कर करके आपको देखना है। यहां पर अगर आप बात करो तो देखिए ये सारी संख्या जो है इससे हमें कोई मतलब नहीं, हमें दोस्तों मतलब किससे है, सिक्स स्टार टू से। यह अगर आठ से विभाजित है तो संख्या भी आठ से विभाजित है। अब यहां पे देखिए क्या कह रहा है, छोटे से छोटा अंक, ये भी याद रखना, छोटे से छोटा अंक, आठ सते छप्पन, आठ अट्ठे चौसठ। अगर यहां पे जीरो रख ले एक बार तो आठ सते छप्पन, शेष कितना बच जाएगा, चार। अब दोस्तों यहां पे कितना लिखा, दो, तो कितना हो जाएगा, आठ पंचे चालीस, ये तो कटना नहीं, तो ये तो आठ सते छप्पन तो करना नहीं। अब आ जाओ आठ अट्ठे चौसठ, तो चौसठ के लिए यहां कितना लिखना होगा, चार। अब यहां पे आ जाओ, शेष कितना बचे, आठ का चौबीस, आठ चौको बत्तीस। यहां पे दोस्तों कितना लिखना होगा, तीन लिखना होगा।
अच्छा आठ सते छप्पन, रुक जाओ, आठ सते छप्पन, यहाँ सते छप्पन वाला ले लो, आठ सते छप्पन शेष कितना बच जाएगा, चार बच जाएगा। अब आठ नेम बहत्तर, टोटल बचाना है सात, तो अगर मैं यहाँ पे तीन और होता तो ये सात बच जाता। सीधी सी बात ये आई कि अगर ये ऐसे लिखा होता तो ये आठ से काटते, आठ अट्ठे चौसठ ज्यादा होता, आठ सते छप्पन, शेष बचता कितना, सात हो जाता बहत्तर, आठ नेम बहत्तर। तो दोस्तों सबसे छोटा अंक क्या आ गया, तीन आ गया। सबसे छोटा अंक क्या आ गया, तीन आ गया। तो यहाँ पे ये हमने कुछ ऐसी शर्तों वाले प्रश्न सीखे, ठीक है। उम्मीद है मुझे आपकी पूरी आपको समझ में आए होंगे और आप सभी जो है पूरा सहयोग करेंगे, क्लास को दोस्तों जम के शेयर करेंगे। इसी तरीके से मैं ढेरों वीडियो लाने वाला हूं रिकॉर्डेड, ठीक है। और आपके केवीएस की तैयारी बस कैसे कराना है दोस्तों, इस तरीके से अकॉर्डिंग टू द सिलेबस. बस हमें अकेले मेरा मूड क्या है यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, अकॉर्डिंग टू द सिलेबस. अब जैसे कल हम लोग पढ़ेंगे भाग के लंबे विधि पर प्रश्न, तो पांच बजे दोस्तों वीडियो देखना ना भूलिएगा, करेक्ट पांच बजे अपलोड हो जाएगा, उसको देखना ना भूलिएगा। थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम।